आप कितनी भी महनत कर ले आप कितने भी प्रयास कर ले लेकिन आपको वो चीज़े कभी नहीं मिलेगी जो आपके भाग्य में नहीं है आप कितने प्रयास करते हैं, कितने जटने करते हैं, बहुत से लोग बहुत कम समय में प्रयास करके उन्हें वह चीजें प्राप्त हो जाती है तो अगर आपके भाग्य में कोई बातें नहीं लिखी हैं, कोई चीजें नहीं लिखी हैं, तो आपको कभी नहीं मिल ले वाली जो उनके भागी में चीज़े होनी चाहिए, वो उन्हें नहीं मिल रही है, उसके लिए वो बहुत बार पश्याताब करते हैं, बहुत बार उन्हें बुरा लगता है, बहुत बार उन्हें मन में नकारतमक ख्याल आते हैं, बहुत सारी चीज़े उनके जीवन में उन्हें फैस करना पड़ती है लेकिन आज आपको घबरानी किया वशक्ता नहीं है अगर आप बहुत मेहनत कर रहे हैं और आपका फिर भी भाग के परिवर्थित नहीं हो रहा है आपको जो फल है वो फल नहीं मिल रहा है तो आपको क्या करना चाहिए जिससे आपका भाग के साथ दे और कर्म के लिए जनी कर्म के दे हुता है, न्याय के दे हुता है और जब कभी भी हम जो कर्म इस दुनिया में करते वो लोड कर वापस जरूर आता है लेकिन सबसे बड़ी समस्यां यहां शूरू हो जाती है कि वो कर्म का फल aik अगर बहुत देर से मिलता है जब बहुत देर हो होती है तब वो कर्म का फल हमारे किसी काम का नहीं होता है वो लोटकर जरूर आता है लेकिन तब हमारे वो किसी काम का नहीं होता है लेकिन हम सही समय पर हमें सही फल मिले उसके प्रयास हमारे इंपोर्टेंट होते हैं आप जो महनत कर रहें उस महनत को पूरी प्रति बद्धत के साथ करते रहें, उसमें कहीं भी कोई कमी नहीं आने दे, अब इसके बाद कुछ परियोग हैं जो आपके जीवन में अगर आप करेंगे तो आपको बहुत हद तक आपकी महनत का परिणाम मिलेगा, सबसे पहला परिणाम आपको मिलने के लिए आटे के दीपक, आटे का दीपक बना है, उसमें सरसुका तेल डाले और जो भी अपने घर के आसपास पीपल का वरक्ष हो, पीपल के वरक्ष के नीचे आटे का वो दीपक लगाए तिपक लगाते वक्त वहीं पर आप अगर कर सके तो हनुमान चलिसा का पाट करें, बजरंग बाण का पाट करें और गीता का अगर आप सात्वा अध्याए वहाँ बेटकर पढ़ सकते हैं तो जरूर पढ़ें तीनों में से कोई एक ही प्रयोग एक ही का वाचन कर या तो बजरंग बाण पढ़े या अनमान चलिसा पढ़े या गीता का सात्वा अध्याए वहाँ पर पढ़ना है ऐसा करने से जो भी आत्माएं हैं पुन्य आत्माएं जो इस दिव्य लोग में विराजित हैं उन्हें शान्ती प्रदान होती है जैसा कि हम शाद्य पक्ष में हमारे पुर्वजों के लिए जो प्रयोग करते हैं पुर्वजों की शान्ती के लिए जो प्रयास करते हैं वही प्रयास एक positive प्रयास अंचान लोगों के लिए अग्यात लोगों के लिए हमारे द्वरा ये प्रयूग किया जाता है उनसे उन्हें शांती मिलती है उन्हें मौक्ष मिलता है और जैसे जैसे पुन्यात्माओं को शांती और मौक्ष मिलेगी आपके जीवन में एक सकार अत्मक बदलाव आपको देखने को मिलेगा, यह प्रयोग आप शनिवार कर सकते हैं, मंगलवार कर सकते हैं, शुक्रवार और रविवार के दिन को छोड़कर अन्य दिन कर सकते हैं, महिलाए हैं, पुरूशे सभी कर सकते हैं, महिलाए गीता पढ़ सकते हैं, अगर ब ज्यादा मात्रा में नहीं और वहाँ पर पीछे मुड़कर नहीं देखना है हमारे घर हम वापस लोटकर आ जाए यह प्रयोग जिस भी जातक ने किया है यह पांच बार कर सकते हैं पांच दिन कोई से भी चुन ले आप या तो पांच मंगलवार पांच गुरुवार पांच स आज दिन आप चाहिनित कर सकते हैं यह परयोग जिन भी जातकों ने किया है उन्हें बहुत हद तक बहुत सकारत्मक बदलाव मिला है आप भी करेंगे तो आपके जीवन में भी बहुत सारी चीज़े पॉस्यूटिव होगी अच्छा लगो तो लाइक करना शेर करना कमेंट सकत cारे मा मिला हुत चाहिक बहुत सारा बदलार उस भुद साय Wow